Question number twenty two, question number twenty two, twenty three, twenty four, twenty five and twenty six, यानी ट्वेंटी टू से लेकर ट्वेंटी सिक्स तक ये जो पांच क्वेश्चन हैं ये सारे एक ही टाइप के हैं। इसमें वो कह रहे हैं कि find an interval on which the given function is continuous and also find points where it is discontinuous. यानी उन्होंने कुछ फंक्शन दिए हैं हमें और वो बता पूछ रहे हैं कि हमने बताना है कि ये फंक्शन जो है किस किस पॉइंट पर कंटिन्यूस होगा और किस किस पर डिसकंटिन्यू। इंतहाई ईजी क्वेश्चन है, छोटे छोटे से, जस्ट आपने कंटिन्यू बताना है किस फंक्शन पर, डिसकंटिन्यूस भी। अच्छा, अगर आप पीछे आपने मैंने जो आपको डोमेन वाले क्वेश्चंस करवाए थे वन पॉइंट वन में, उसमें कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे कि हमें उनकी समझ नहीं आ रही कुछ कुछ पॉइंट्स की। आप उसको दोबारा से देखिएगा, वो आपको समझ आ जाएगी। और अगर आप ये क्वेश्चंस गौर से समझ लेंगे तो आपको उस उन क्वेश्चंस की भी समझ आ जाएगी। यानी डोमेन किसी फंक्शन की मैं आपको बता देती हूँ, वो होती है कि जिस पॉइंट पर फंक्शन जो है वो कंटिन्यूस नहीं करता उसको हम कहते हैं कि इसकी डोमेन है, ठीक है ना। तो यानी अगर कोई फंक्शन जो है जिस पॉइंट पर कंटिन्यू नहीं करता वो उसकी डोमेन होती है। कंटिन्यू मतलब कि नहीं करता का मतलब ये है कि फंक्शन इन्फिनिटी आ जाता है। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो इनको आप गौर से देखें तो आपको वो भी चीज़ समझ आ जाएगी कि अब ये जैसे ये फंक्शन है गिवन है, हमें पता है कि यहाँ पर अगर हम एक्स की जगह पर यहाँ मैं वन पुट कर दूँ तो वन माइनस वन क्या होगा, ज़ीरो। तो कोई भी वैल्यू पर पड़ी हो उसको जब मैं ज़ीरो से डिवाइड करूँगी तो आंसर क्या आता है, इन्फिनिटी। इसका मतलब है कि अगर मैं एक्स की जगह पर वन पुट कर दूंगी तो फंक्शन क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी आ जाएगा, यानी कंटिन्यूस नहीं होगा, मतलब क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यूस हो जाएगा ना। तो इसका मतलब है x is equal to one, यानी अगर एक्स की जगह पर मैं वन पुट कर दूँ तो फंक्शन क्या हो जाएगा, फंक्शन हो जाएगा डिसकंटिन्यूस। तो इसका मतलब है x is equal to one पर ये फंक्शन डिसकंटिन्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हमने इसकी डोमेन भी बतानी है इस क्वेश्चन की तो वो डोमेन भी इसकी क्या होगी, डोमेन इसकी यही होगी कि x is equal to one पे इसकी ये डोमेन होगी कि वन पे ये फंक्शन क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यू हो जाएगा। तो उसको हम उसको उस पॉइंट को अब हमने क्या करना है कि अब वो क्या कह रहे हैं आगे, हमने डिसकंटिन्यू तो बता दिया कि इस पॉइंट पर वो क्या होगा, वन पे डिसकंटिन्यूस हो जाएगा फंक्शन। अब हमें पता है कि इसका न्यूमिनेटर ये है, यानी ऊपर वाली वैल्यू ये कंटिन्यूस होगा हर एक वैल्यू पे आर पे, यानी कोई भी इधर वैल्यू पुट कर दो वन टू थ्री फोर, कोई भी ऐसी वैल्यू नहीं है, बेशक माइनस में पुट करो या प्लस में कि आपको आंसर इन्फिनिटी दे, कुछ भी पुट करो। आर का मतलब है रियल लाइन, यानी जो पूरी रियल लाइन होती है जिसमें जीरो भी आ जाता है, प्लस माइनस में सारी वैल्यू सब कुछ आ जाता है, तो वो सारी की सारी वैल्यूज़ रियल लाइन में आ जाती हैं। तो वो कह रहे हैं कि रियल लाइन में सारी की सारी रियल लाइन में इसकी वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव सॉरी कंटिन्यूस होगा ये फंक्शन। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि इसका जो डिनोमिनेटर है वो एक्स माइनस वन है, तो इसका मतलब है कि फंक्शन जो है वो कंटिन्यूस होगा हर एक पॉइंट पे सिवाय वन के। यानी अगर हम इस पूरे फंक्शन में एक्स की जगह पर जो मर्जी पुट कर लें, बस क्या हो कि नीचे जो एक्स है वहाँ हमने क्या करना है, वन नहीं पुट करना, क्योंकि वन में से वन माइनस करोगे ज़ीरो, और कोई भी वैल्यू जो होगी उसको जब जीरो से डिवाइड करोगे आंसर क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी। तो फंक्शन जब इन्फिनिटी हो जाएगा मतलब डिसकंटिन्यूस हो जाएगा। तो डोमेन उसे कहते हैं कि अगर जो भी हमारा फंक्शन है उस जिस पॉइंट पर हमारा फंक्शन इन्फिनिटी बन रहा हो उस पॉइंट को अगर निकाल दिया जाए तो बाकी जितने भी पॉइंट्स बचते हैं उसको हम कहते हैं कि ये इस फंक्शन की क्या बना रहे हैं, डोमेन बना रहे हैं। सही है, तो यही हमने उन सारे क्वेश्चंस में भी करना था। अब देखो ना, आपने देखा रियल लाइन में सारी वैल्यूज आती हैं। अब इस हमें पता है कि पहले हमने ये देखना है किस पॉइंट पर इन्फिनिटी हो रहा है क्वेश्चन। तो अब ये क्वेश्चन वन जब पुट करते हैं तो उस पॉइंट पर इन्फिनिटी हो रहा है, तो मैंने क्या किया, वन को उस रियल लाइन में से निकाल दिया। मैंने कहा कि रियल लाइन में से अगर वन को निकाल दिया जाए तो बाकी जितने भी पॉइंट्स होंगे उस पर ये फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। तो इसका मतलब है ये इसकी डोमेन बना रहा है। अब इसी तरह से आप उन क्वेश्चंस को दोबारा देखना तो आपको वो क्लियर हो जाएंगे। क्लियर है? और इसी तरह से ये क्वेश्चन भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 अगर आप देखें, ये भी बिल्कुल ऐसे, अगर मैं यहाँ जीरो पुट कर दूँ नीचे तो कोई भी ऊपर वैल्यू हो जैसे एक्स है, उसको जब मैं जीरो से डिवाइड करूँगी तो आंसर क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी। तो इसका मतलब है यहाँ इस फंक्शन में एक्स जीरो अगर हम पुट करेंगे तो फंक्शन डिसकंटिन्यूस होगा। तो इसका क्या मतलब है कि ये वाला जो फंक्शन है ये हर पॉइंट पर कंटिन्यूस होगा आर के ऊपर के लिए अगर बात करें, लेकिन अगर नीचे जीरो पुट कर दें तो उस पॉइंट पर क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यूस। जस्ट आपने इतना इतना इसका बताना है। बिल्कुल ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ये ट्वेंटी फोर है जिसमें फंक्शन क्या दिया है, साइन एक्स ओवर एक्स, ठीक है। इस फंक्शन में अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी नीचे x है, तो अगर मैं x की जगह पर ज़ीरो पुट कर दूंगी तो कोई भी वैल्यू को जब ज़ीरो से डिवाइड करोगे तो आंसर क्या आ जाएगा, इन्फिनिटी, यानी ये क्या हो जाएगा, डिसकंटिन्यूस हो जाएगा किस पॉइंट पर, ज़ीरो पर। तो इसका क्या मतलब है, लेकिन वैसे हमें पता है कि जो साइन का फंक्शन होता है यहाँ पर कोई भी वैल्यू पुट करो ये हमेशा रियल लाइन जो होती है यानी आर जो होता है उसमें साइन एक्स की वैल्यू हर पॉइंट पर क्या होती है, कंटिन्यूस। यानी हमने ये भी बता दिया कि फंक्शन किस पॉइंट पर कंटिन्यूस है और डिसकंटिन्यूस कब होगा, नीचे वाली। यानी डिसकंटिन्यूटी के लिए तो आपने सिंपल ये चीज़ देखनी है कि नीचे वाली वैल्यू देखनी है और देखना है कि यहाँ पर क्या पुट किया जाए कि ये ज़ीरो बन जाए और उस पॉइंट पर समझो वो फंक्शन, अ, जो होगा वो डिसकंटिन्यूस हो जाएगा, क्योंकि ऊपर वाली वैल्यू को जब ज़ीरो से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही अगला क्वेश्चन देख लें, उसमें टेंजेंट फंक्शन दिया है, हम इसको लिख सकते हैं ना ऐसे साइन ओवर कॉस की फॉर्म में, और हमें पता है कि ये जो फंक्शन होता है साइन ओवर कॉस ये वाला, ये जो है इसका पीरियड जो होता है, या आपने शायद ना पढ़ा हो लेकिन आप जहन में रखना कि इसका जो पीरियड होता है वो, अ, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का एक्स साइन और कॉस का वो होता है x is equal to two n plus one bracket pi by two, ठीक है। और यहाँ पर एन जो है वो इंटीजर है, यानी इधर कोई भी वैल्यू पुट करें तो इस तरह की ये इंटरवल देता है हमें। हमें पता है कि ये फंक्शन जो है वो इस फंक्शन, ये जो पीरियड है इसका, इस पे तो ये डिसकंटिन्यूस हो जाता है, लेकिन इस पॉइंट के अलावा बाकी जो रियल लाइन्स होती हैं यानी आर, हर एक पॉइंट पर ये फंक्शन कंटिन्यूस होता है सिवाय उस पॉइंट के जो कि इसके अंदर लाई कर रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये फंक्शन जो है डिसकंटिन्यूस है एट this point, यानी इस पॉइंट पर, और f of x is continuous at all other points. तो अगर इसकी हमने डोमेन बतानी हो तो कैसे बताएंगे, वैसे इसमें नहीं बतानी, लेकिन वैसे मैं आपको बता रही हूँ उन क्वेश्चंस के लिए जो कि आपको पहले समझ नहीं आए थे कि इसकी डोमेन क्या होगी, कि सिंपल जिन हर जिस जिस पॉइंट पर फंक्शन कंटिन्यूस है उसमें से सिर्फ वो पॉइंट निकाल दिया जाए जिस पर डिसकंटिन्यूस है, जैसे कि इस पॉइंट पर डिसकंटिन्यूस है तो इसकी वो इसकी डोमेन होगी, यानी इसकी डोमेन क्या होगी, आर माइनस उसके आगे ये पूरा फंक्शन लिख दो, बस ये करना होता है, ठीक है। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देख लें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में ये इंटरवल है। अब यहाँ पर हमें पता है कि अगर हम इसको पाई बाय फोर वैल्यू है तो पाई बाय फोर को नेगेटिव के लिए भी देखेंगे, ऊपर पॉजिटिव के लिए भी देखेंगे, ठीक है। नेगेटिव के लिए जब देखेंगे तो ये फंक्शन लिखेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखो एक्स लेस देन है, ठीक है ना, एक्स लेस देन है ना इससे, तो इसलिए नेगेटिव के केस में ये फंक्शन आएगा। और यहाँ पर क्या है, एक्स ग्रेटर देन, तो ग्रेटर देन के केस में कौन सा फंक्शन होगा, ये वाला, तो उसके लिए वो फंक्शन लिख दिया और इसके लिए ये फंक्शन लिख दिया। दोनों में आप जब यहाँ एक्स की जगह पर पाई बाय फोर लिखोगे तो पाई बाय फोर का मतलब क्या होता है, वन सॉरी फोर्टी फाइव, तो साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है one over square root two, ये आपको ज़ुबानी पता होगी। बिल्कुल ऐसी कोज पाई बाय फोर यानी पाई बाय फोर का मतलब फोर्टी फाइव, यानी कोज फोर्टी फाइव की वैल्यू भी क्या होती है one over square root two. तो दोनों की वैल्यूज़ देखो क्या आ गई है, सेम आ गई है, तो इसका मतलब है लेफ्ट साइड राइट साइड की इक्वल आ गई है, तो इसका मतलब है फंक्शन कंटिन्यूस कर गया है at point x is equal to pi by four. इसके अलावा हम कह सकते हैं कि we also know that sine x और कोज एक्स जो होते हैं ये रियल लाइन में हर एक पॉइंट पर लाई करते हैं। इसका मतलब है ये फंक्शन जो है ये रियल लाइन जो है यानी आर जो है उस पर हर पॉइंट्स पर क्या कर जाएगा, कंटिन्यू कर जाएगा।